और मुझे लगता है राइपूर का दिवेशन जो होगा, यह बहुत सार्तक साबित होगा, और 2024 तक हम लोग कैसे NDA को पराजित कर पाएंगे, उस विशे में बहुत साइच चलता है यहाँ पर होगा। अभी आप प्रस्ताफ पारित होने जीए, सब प्रिणाम सामने आएंगे। मुझे लगता है इस अदिवेशन पर सभी कांगे जोनों की और देश के निगाटिकी होई है, और एक मैतपूर्ण चर्चा यहाँ पर होगी, और जो प्रस्ताफ पारित होंगे, आने वाली भाविराजनीत का यहां से बहुत कुछ उजागर होगा, और सभी कारेकरताओं के इंदर एक नई उजा का संचार भी होगा, और पूरे देश के कारेकरता यहां पर आएंगे, पंदरा हजार कॉंगिस के पददिकार यहां पर आएंगे, कॉंगिस से दिवेशन हमेशा देश के रादनीव में बहुत एक एहम मोड साबित हुआ है, और मुझे लगता है पाजपा की नाकामिया हैं, वो हम लोगों को जंज़ा तक पहुंचानी है, उसमें कॉंगेस पार्टी अगिनी रहीगी, और मुझे लगता है कि सायोग्यों के साथ हम लोग 24 का जो चुनाव है, वो चुनावती देकर हम जीत सकते हैं, तिनों राजिस्तान, मद्पदे, 36 ग अच्छा अधिकेशन के पहले जो एडी की रिखते हैं, जो महारे सरकार ने मन मना लिया है, अपने पॉलिटिकल ऑपोनेंट्स को, राजितिक पर है जो बात की बात है, लेकिन सब एजेंसी का दुरूपयोग करकर एक संदेज देना चाहते हैं, चाहे वो बीबी सी के दफ् करना हो, चाहे कांगेश के लोगों को जवरस्ती ग्रफतार करना हो, बुर्योक्रेसी का, जुडिशिरी का, एजेंसी का, एडी का, जो दुरूपयोग और जो खुलेयाम अब दुरूपयोग हो रहा है, वो उनके भंबंड और एहम का भी परीचा है, लेकि जनता सब देख और यह सही समय पर लोग सही दिरने करेंगे. क्या इसे बातों से बेगे खड़ा है, जारो कॉम इसके बड़ा मैच्पूर है, मजबूतों कर दिकलेगी पार्टी है.